हेलो स्टूडेंट, आज हम हिंदी का पाठ छः पढ़ेंगे, लापरवाह उल्लू। जैसे कि आपको पता है लापरवाह का क्या मतलब होता है, जो काम ध्यान से नहीं करता है, ठीक है। इस पाठ के माध्यम से छात्रों को बताया गया है कि हमें सदैव कर्मशील बने रहना चाहिए। कर्मशील का मतलब जो भी हमें काम दिया जाता है वो हमें ध्यानपूर्वक करना चाहिए। आलस छोड़कर लगातार अपना कर्म करते रहना चाहिए। कि अगर हम ये सोचेंगे कि आज नहीं करते हैं, कल करते हैं, कल सोचेंगे परसों करते हैं, तो वो काम हमारा क्या होता जाएगा, पेंडिंग होता जाएगा और वो काम कभी पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए हमें कभी भी किसी काम को लेकर आलस नहीं करना चाहिए। उसकी वजह से हमेशा हमारा काम क्या हो जाता है, अधूरा रह जाता है। तो आइए आज हम इस कहानी के माध्यम से समझते हैं। तो एक नदी के किनारे बरगद का एक प्राचीन पेड़ था। उस पेड़ पर एक आलसी उल्लू रहता था। कैसा उल्लू रहता था? आलसी। एक दिन सवेरे सवेरे वह आलसी उल्लू पेड़ की शाखा पर बैठ ऊँघ रहा था। ऊँघ रहा है, देखो जैसे नींद आती है किसी को, वो कैसे करता है, वो ऊँघ रहा था। हरे भरे सघन वन से दो सुंदर कठफोड़वा पक्षी उड़ते हुए आए। कठफोड़वा आपको पता है, जैसे आप हिंदी में कठफोड़वा और इंग्लिश में वुडपैकर बोलते हैं, जो कि लकड़ियों को ऐसे अपनी चोंच से पैक करते हैं। उड़ते हुए आए और एक तने पर बैठकर अपनी लंबी चोंच से ठक ठक करने लगे, क्योंकि उनका तो काम ही यही है। उनकी ठक ठक की आवाज़ से आलसी उल्लू की नींद टूट गई। वह पास में बैठे कठफोड़वे पक्षी को देखकर भड़क उठा। वह अपने पंख फड़फड़ाता हुआ बोला, तुम यहाँ क्यों चले आए? क्या कर रहे हो? क्या मतलब क्या कर रहा हूँ? एक कठफोड़ा चकुत चकित स्वर में बोला, देखता नहीं, मैं अपना पेट भर रहा हूँ। यहाँ पर हमारे भोजन लायक कीड़े भरे पड़े हैं। तो वो लोग क्या कर रहे थे, जो तनों के अंदर जो कीड़े थे उनको वो लकड़ी हटा हटा कर खा रहे थे। और ठक ठक की आवाज़ से उल्लू की नींद खुल गई और जिसकी वजह से उसे बहुत क्या आया, गुस्सा। भाग जा यहाँ से, कहीं और जाकर कीड़ों से पेट भर, उल्लू चिल्लाया। तुम मुझे इस सुहावने मौसम में मीठी नींद नहीं लेने दे रहे हो। तो उल्लू क्या कहता है कठफोड़वे से कि यहाँ से चले जाओ और मुझे अच्छी नींद लेने दो। कठफोड़वे ने अपनी छोटी छोटी काली आंखों से उल्लू को घूरा और फिर दोनों हरे भरे सघन वन की ओर उड़ गए। वन मतलब जंगल में उड़ गए, क्योंकि वो छोटे थे तो उन्होंने सोचा हम चले जाते हैं। उल्लू फिर से ऊँघने लगा। तभी वहीं से सुंदर सी कोयल आकर कूकने लगी। आपको पता है कोयल की आवाज़ कितनी सुंदर होती है। तो कोयल आके कूकने लगी, बंद करो, क्यों चिल्ला रही हो? उल्लू चिल्लाया, इतनी मीठी नींद आ रही थी।
मैं तो सुहावने मौसम का गीत गा रही हूँ। कोयल बोली, कोयल ने बोला, मैं तो गीत गा रही हूँ, मैं क्यों बंद करूँ कूकना? विवश होकर उल्लू को ही वहाँ से उड़ जाना पड़ा और नदी के तट पर उगे हुए झाड़ में वह जाकर बैठा और लगा उगने। कुछ ही देर में वहाँ कोलाहल होने लगा। कोलाहल मतलब शोर होने लगा और उसकी नींद में फिर बाधा पड़ गई। उसने अपने क्रोध भरी आँखों चारों ओर दौड़ाई दौड़ाई, तभी देखता क्या है कि बगल में ही एक नन्ही चिड़िया अपना घोंसला बना रही है। तो उसने क्या देखा कि एक चिड़िया अपना घोंसला बना रही है। आपको पता है ना, चिड़िया बहुत मेहनत से अपना घोंसला बनाती है। वो एक एक तिनका इकट्ठा करती है और उससे ही वो घोंसला बनाती है। गोल गोल कोमल घोंसला। यह स्थान भी काम का नहीं, उल्लू ने सोचा, खुले मैदान में जाता हूँ। यह क्या, खुले मैदान में भी पक्षियों और टिड्डियों ने उसे विश्राम नहीं करने दिया। इस प्रकार बेचारा उल्लू जहाँ भी गया वहाँ उसे जीवन की चहल पहल मिली। क्यों? क्योंकि सभी लोग जो उसके आसपास थे, जितने भी पक्षी थे, कीड़े मकोड़े थे, सब अपना अपना दिनचर्या में काम कर रहे थे। सभी भी है कीट पतंगे अपनी अपने काम में लगे मिले थे। और क्योंकि वो आलसी था, वो काम नहीं कर रहा था कुछ, इसीलिए उसे बाकी लोगों से गुस्सा आ रहा था बाकी लोगों पर। उल्लू ने सोचा, मैं क्या उस नन्ही चिड़िया से भी गया गुजरा हूँ? उसने देखा कि एक छोटी सी चिड़िया भी काम में लगी है, वो अपना घोंसला बना रही है। नहीं, मैं भी अपने लिए सुंदर सा घोंसला बनाता हूँ। पर तभी अपनी लंबी उड़ान के बाद उसे कुछ थकान महसूस हुई। उसने मन ही मन विचारा, ठीक है, अभी सो लूँ, कल काम करूँगा। अब देखो उसने क्या करा, ये गलत चीज़ करी ना उसने। जब आपको जो काम करना होता है आप उसी टाइम करें। उसने सोचा अभी मैं सो लेता हूँ, कल काम करूँगा। अगले दिन भी उल्लू ने घोंसला बनाने का काम फिर से टाल दिया। उसने सोचा आज छोड़ देता हूँ, कल कर लूँगा। इस प्रकार टालते टालते कई सप्ताह निकल गए और शरद ऋतु आ गई। शरद ऋतु आ गई का क्या मतलब है? ठंडा मौसम आ गया, विंटर सीज़न आ गया। और हिमपात, हिमपात मतलब स्नोफॉल होने लगा। चारों ओर कहीं भी सूखा घास पात ना था जिससे नीड़ बनाया जा सके, जिससे वो अपना घोंसला बना सके। आज तक आलसी उल्लू घोंसला बनाने का काम टालता आ रहा है, बस इधर उधर रहता है। उसकी ठंडी रातें ठिठुरते हुए ही बीतती हैं। आपको पता है, आप देखते होगे चींटियाँ आपको ठंडी में दिखती हैं नहीं, क्यों? और गर्मियों में बहुत दिखती हैं, वो खाना ले जाते हुए, छोटे छोटे दाने ले जाते हुए दिखती हैं। क्यों? क्योंकि वो पूरी गर्मी खाना इकट्ठा करने में लगाती हैं ताकि उनको ठंड में दिक्कत ना हो। तो ऐसे ही जो जानवर होते हैं वो गर्मियों में खाना इकट्ठा करने का काम करते हैं, लेकिन और अपना घोंसला बनाने का काम करते हैं जिससे कि वो ठंड में दिक्कत ना हो। लेकिन उल्लू ने क्या किया, उल्लू ने उस काम को टाला, जिसकी वजह से परेशानी उसके लिए और बढ़ गई। तो इससे हमें क्या सीख मिलती है बच्चों? हमें इससे ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी काम को टालना नहीं करना नहीं करना चाहिए। हमें हर काम समय पर ही करना चाहिए।